भाई इंश्योरेंस एडवाइज़र एक सवाल पूछते हैं अक्सर, वो ये पूछते हैं कि सर कस्टमर के पास जाते हैं, अगर कस्टमर की एज कम है तो वो बोलता है मुझे इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है, और अगर एज ज़्यादा है उसके पास जाते हैं तो वो बोलता है मुझे भी इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसी स्थिति में अगर कस्टमर पूछे कि किस एज में life insurance पॉलिसी लेनी चाहिए, उसको क्या जवाब दिया जाए? तो आज की ये वीडियो उन सभी इंश्योरेंस एडवाइज़र के लिए देखना ज़रूरी है जिनके सामने ये सवाल आता है, कस्टमर बोलता है कि किस एज में मुझे life insurance पॉलिसी लेनी चाहिए, तो उनके लिए ये वीडियो पूरा देखना ज़रूरी है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार जुड़े हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साइड में जो bell icon है उस पर जाकर नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करें। और जो दर्शक हमारी वीडियो पहली बार हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। बहुत सारे इंश्योरेंस एडवाइजर एक सवाल और पूछते हैं कि सर आपकी वीडियो का नोटिफिकेशन हमारे पास नहीं आता है। उसका रीजन यह है दोस्तों कि आपने जो घंटी का बटन है उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट नहीं किया है। तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी के बटन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कीजिए। सबसे बड़ा सवाल कि life insurance किस एज में लेना चाहिए, यह सवाल अगर आपके पास आता है, आपका कस्टमर आपको बोलता है कि मुझे इंश्योरेंस की ज़रूरत अभी नहीं है, तो उनके लिए क्या जवाब होना चाहिए? पूरी वीडियो देखिए और आप खुद डिसाइड करेंगे कि किस एज में life insurance पॉलिसी लेना ज़रूरी है। कस्टमर खुद डिसाइड करेगा कि किस एज में life insurance पॉलिसी लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों आज मैं आपको एक रियलिटी बताता हूं और ये रियलिटी आप भी अपने कस्टमर को ज़रूर बताएं, क्योंकि ये कोई कहानी नहीं है, ये एक रियलिटी है। और रियलिटी ये है कि life insurance लेने की कोई एज नहीं होती है। तीन महीने के बच्चे से लेकर साठ साल पैंसठ साल तक की एज का कोई भी व्यक्ति life insurance पॉलिसी ले सकता है। उसका रीज़न ये है कि एक बार एक कस्टमर जो इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं लेना चाहता था, एक एडवाइजर उसके पास गया, उस एडवाइजर ने उस कस्टमर को बोला कि सर आप अपने लिए एक life insurance पॉलिसी कराइए। वो बार बार यही बोलता कि नहीं, मैं life insurance पॉलिसी नहीं करा रहा हूं। उसके घर में एक बेटी ने जन्म लिया, तब भी वो एडवाइजर उसके पास गया, उसको बोला कि सर आप अपनी बेटी के फ्यूचर के लिए एक life insurance पॉलिसी करा लीजिए। उसने बोला अरे नहीं, मुझे इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है। आपको ताज्जुब होगा कि उस जो कस्टमर था, जो क्लाइंट था, उसकी एज मात्र 28 ईयर थी और वो एक कंपनी का एमडी था, मैनेजिंग डायरेक्टर। हर बार इंश्योरेंस एडवाइजर उसके पास जाता, उसको बोलता कि सर एक इंश्योरेंस पॉलिसी आप जरूर करा लीजिए।
वो कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर बार बार उस एडवाइज़र को ये कहकर वहाँ से भेज देता कि अभी मुझे इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है। जब वो एडवाइज़र उसको साल, दो साल, तीन साल तक रेगुलर फॉलोअप करता रहा तो बाद में जाके उस एडवाइज़र ने रिक्वेस्ट करके उस क्लाइंट को, उस एमडी को जो लाखों रुपए, कई लाख रुपए महीना की पगार लेता था, सैलरी थी उसकी, उसको एक मात्र 10 लाख सम एश्योर्ड की इंश्योरेंस पॉलिसी दे दी। वो भी जबरदस्ती, मतलब कि कस्टमर नहीं चाहता था कि वो इंश्योरेंस कराए, लेकिन उसने रिक्वेस्ट करके उसको पॉलिसी दे दी कि सर आप एक पॉलिसी जरूर करा लीजिए मेरे कहने से। उसने उस एडवाइजर के कहने से वो पॉलिसी करा ली और साथ-साथ उस एडवाइजर ने उनके परिवार के लिए एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी भी दे दी। यानी कि वो कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर, उसकी पॉलिसी प्लस उसकी वाइफ की पॉलिसी और उनके घर में एक बेटी थी, उस बेटी के लिए तीनों मेंबर्स के लिए एक family floater health insurance policy भी उसी एडवाइजर ने उसको दे दी। पॉलिसी दे दी, पॉलिसी चलती रही। life insurance पॉलिसी का प्रीमियम भी टाइम पे पे करता और हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम भी टाइम पर पे करता। ऐसे ही दो साल निकल गए, तीन साल निकल गए। उस इंश्योरेंस एडवाइजर से मेरी पर्सनली बात हुई। उस इंश्योरेंस एडवाइजर ने मुझे बताया कि सर उस क्लाइंट को मैंने life insurance पॉलिसी भी दी और एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी भी दी, जो कि कस्टमर नहीं चाहता था लेना, उसको मैंने रिक्वेस्ट करके life insurance और हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी दी। एक बार मैं हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के रिन्यूअल के लिए मैंने उस कस्टमर के मोबाइल पर फ़ोन किया, उसने फ़ोन नहीं पिक किया। दो चार दिन के बाद मैंने फिर फ़ोन किया, उसने फिर फ़ोन पिक नहीं किया। पंद्रह दिन के बाद मैंने फिर फ़ोन किया तो उधर से किसी लेडी ने फ़ोन उठाया और उस लेडी को मैंने बोला कि मुझे मिस्टर संजय से बात करनी है। तो उस लेडी ने कहा वो अब इस दुनिया में नहीं है, उनकी डेथ हो चुकी है। तो उस एडवाइज़र को बड़ा शोक लगा, उसको बहुत दुख हुआ, क्योंकि इस एज में चले जाना कहीं ना कहीं बहुत दुख होता है। यंग एज थी, फैमिली में छोटी बेटी थी, और उस एडवाइज़र ने जब उस लेडी से पूछा कि आप कौन बोल रहे हैं, तो उसने कहा मैं उनकी वाइफ बोल रही हूँ और उनकी मृत्यु हो चुकी है। उस एडवाइज़र ने पूछा कि क्या हुआ, किस तरीके से उनके साथ ये हादसा हुआ, तो उसने कहा कि भैया हमने माता वैष्णो देवी के टिकट बुक कराए थे, हम माता वैष्णो देवी घूमने जाने वाले थे, वहाँ पर हम अच्छे तरीके से पहुँच भी चुके थे, बहुत खुश थे, वो भी खुश थे, मैं भी खुश थी, खुश थी, बेटी भी खुश थी कि हम आज घूमने आए हैं माता वैष्णो देवी के दरबार में, माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए आए हैं। हम होटल में रुके हुए थे, दो दिन हम वहाँ पर ठहर चुके थे। तीसरे दिन मॉर्निंग में जब सुबह नाश्ते का वक्त था, तो वो वॉशरूम में गए सेविंग करने के लिए और वहाँ से ज़ोर से गिरने की आवाज़ आई। हम तुरंत वॉशरूम में गए, देखा तो वो नीचे लेटे हुए थे मिस्टर संजय। हमने डॉक्टर्स को कॉल किया, डॉक्टर की टीम आई, उन्होंने देखा तो उनकी डेथ हो चुकी थी। पोस्टमार्टम में रिपोर्ट निकल के आई तो पता चला कि हार्ट अटैक से उनकी डेथ हुई है, जबकि वो स्मोकिंग नहीं करते थे, वो अल्कोहल नहीं लेते थे, अपनी हेल्थ को लेके बहुत कॉन्शियस थे। तो उसने कहा एडवाइजर ने कि मैम, मिस्टर संजय की तो एक life insurance पॉलिसी भी चल रही थी। उन्होंने कहा भैया हमें नहीं पता है कि उनकी कोई life insurance पॉलिसी चल रही थी, आपने फ़ोन किया तो हमें पता चला कि इनकी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी चल रही थी, लेकिन हमें किसी life insurance पॉलिसी के बारे में पता ही नहीं है। मिस्टर संजय की जो एज थी मात्र थर्टी ईयर्स एज थी। तीस साल की एज में हार्ट अटैक से चले जाना, आप समझ सकते हैं लाइफ का कोई भरोसा नहीं है। अब उस एडवाइजर की मदद देखिए, उस एडवाइजर ने किस तरीके से उसकी वाइफ की मदद की। उस एडवाइजर ने उनकी वाइफ को बोला कि मैडम आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है, मुझे बहुत दुख है कि मिस्टर संजय इस दुनिया में नहीं है, इस एज में वो चले गए और वो हेल्थ को लेके बहुत कॉन्शियस थे, मैंने उनकी एक life insurance पॉलिसी भी की हुई है। उन्होंने कहा भैया मेरे पास उनका पॉलिसी नंबर नहीं है, ना ही मेरे पास पॉलिसी बॉन्ड है। उन्होंने कहा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मेरे पास पूरा रिकॉर्ड है, मेरे पास उनका पॉलिसी नंबर भी है, उनका सम एश्योर्ड भी पता है मुझे कितना है, मैं सारा कुछ निकाल के आपको देता हूं। उस एडवाइजर ने उनकी वाइफ को उनका पॉलिसी नंबर निकाल के दिया, उनका क्लेम जो था उन, उस क्लेम के लिए उन्होंने जो प्रक्रिया थी वो प्रक्रिया कंप्लीट की, प्रोसेस कंप्लीट किया और उनको 10 लाख का क्लेम दिलवाया। क्लेम दिलवाने में उनकी पूरी मदद की। तो एक इंश्योरेंस एडवाइजर का कर्तव्य सिर्फ यही नहीं होता है कि सिर्फ पॉलिसी सेल कर दी, उसके बाद कस्टमर से कोई वास्ता ही नहीं है। और उस लेडी ने उस एडवाइजर को इतना बिजनेस दिया कि उसकी एमडीआरटी सिर्फ एक महीने में कंप्लीट हो गई। आप समझ सकते हैं कि life insurance क्यों जरूरी है। आप अपने कस्टमर को जो मैंने आपको ये रियलिटी बताई, ये रियलिटी बताइएगा और कस्टमर को खुद बोलिएगा कि सर आप खुद बताइए मुझे कि life insurance किस एज में लेना जरूरी है। अगर एक अनमैरिड व्यक्ति है, उसके ऊपर उसके माता-पिता की जिम्मेदारी है, उस अनमैरिड व्यक्ति की जो इनकम आती है उससे उसके माता-पिता की दवाइयाँ, उसके माता-पिता के खर्चे चलते हैं। जब उसकी शादी हो जाती है तो उसकी फैमिली आ जाती है, उसके बच्चों की, उसकी बीवी की जो खर्चे होते हैं वो चलते हैं। life insurance पॉलिसी जितनी यंग एज में ली जाए उतना ही अच्छा होता है और जितने लंबे समय के लिए लिया जाए उतना ही अच्छा होता है। life insurance लेने के लिए कोई एज ऐसा नहीं है कि किस एज में life insurance लेना चाहिए, किस एज में life insurance के लिए हमें प्रयास करना चाहिए। life insurance आप कभी भी ले सकते हो। आपके ऊपर जब परिवार की जिम्मेदारी होती है, चाहे माता-पिता की जिम्मेदारी हो, चाहे भाई-बहन की जिम्मेदारी हो, चाहे अपने परिवार की जिम्मेदारी हो, तभी हमें तुरंत life insurance पॉलिसी लेनी चाहिए। क्या कभी किसी ने सोचा है कि 28 साल या 30 साल के व्यक्ति को तुरंत हार्ट अटैक से उसकी डेथ हो जाएगी? उसकी वाइफ, मिस्टर संजय की वाइफ को जब पता चला कि उनका 10 लाख का इंश्योरेंस कवर था और उस एडवाइजर ने उनकी इतनी मदद की, तो उसके बाद उनको लगा कि वाकई में life insurance होना बहुत ज़रूरी है। तो life insurance जब हम चाहते हैं, जब हमें life insurance नहीं मिलता है, जब हमें life insurance की ज़रूरत होती है उस टाइम पे हमें life insurance नहीं मिलता है, और जब हम life insurance लेना चाहते हैं तब हमें life insurance नहीं मिलता है। तो life insurance और हेल्थ इंश्योरेंस हमेशा बगैर ज़रूरत के लेना पड़ता है। अब ये जो मैंने आपको रियलिटी बताई, ये रियलिटी सुनकर आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि किस एज में आपको life insurance कवर लेना चाहिए। तुरंत इमीडिएटली आपको life insurance कवर लेना चाहिए जब भी आपकी एज 18 साल या 18 साल से ज़्यादा हो और आप खुद सेल्फ डिपेंड हो, आप तुरंत अपने लिए एक life insurance पॉलिसी लीजिए। मैं तो कहता हूं कि एक टर्म life insurance लेना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टर्म life insurance कहीं ना कहीं कम प्रीमियम में आपको ज़्यादा कवरेज देता है और इसमें आपको कोई इतना बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं करना होता है। आप चाहें तो मंथली भी टर्म life insurance ले सकते हैं, जिसमें आप 1 करोड़ का इंश्योरेंस कवर बहुत कम किस्तों में ले सकते हैं। तो आज वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था उन लोगों के लिए जो एडवाइजर अपने कस्टमर के पास जाते हैं और वो कस्टमर मैरिड नहीं होते हैं, सिंगल होते हैं, एज कम होती है, 20 साल, 22 साल, 24 साल की एज होती है, वो कहते हैं कि अभी मेरे, मेरे को इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है। या फिर उन लोगों के लिए जो 30 साल, 35 साल के होते हैं, वो कहते हैं कि हमें इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है, हमें इंश्योरेंस का करना क्या है, मेरी हेल्थ तो बिल्कुल अच्छी है, मुझे कुछ नहीं होने वाला है। ऐसे लोगों को आपको समझाना ज़रूरी है कि life insurance जितनी जल्दी लिया जाए उतना ही बेहतर होता है। तो अगर आपको आज मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। और जो दर्शक मेरी वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साइड में जो bell icon है उस पर जाकर नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करें। जो दर्शक हमारी वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। और भूलिएगा नहीं, हर एक संडे रात ठीक 9 बजे मैं आप लोगों के लिए यूट्यूब और फेसबुक लाइव प्रोग्राम लेकर आता हूं, जहां पर आप सभी इंश्योरेंस एडवाइजर मुझसे अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारी वीडियो से जुड़ने के लिए। Thank you so much.